The amazing news channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। नमस्कार दोस्तों दोस्तों हम ब्रह्मांड के एक छोटे से अंश पृथ्वी पर रहते हैं, जिसे मानव जाति धरती माता भी कहती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर निरंतर घूमती है और सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है। क्या हो अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमना अचानक बंद कर दे और केवल सूर्य के चारों तरफ ही चक्कर लगाती रहे, हमारी ज़िंदगी पर इसका क्या असर पड़ेगा? तो चलिए आज हम जानते हैं कि क्या हो पृथ्वी अचानक घूमना बंद कर दे। दोस्तों, इसकी कल्पना हम कार या बस से कर सकते हैं। मान लीजिए आप 100 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से कार चला रहे हैं और अचानक ब्रेक लगा देते हैं, तो आप महसूस करेंगे कि आप आगे की ओर धकेल दिए गए हैं। इसी तरह पृथ्वी भी अपने अक्ष पर 1600 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से घूमती है और अचानक रुक जाती है, तो सभी मनुष्य, गाड़ियां, जानवर, सामान पूर्व दिशा की तरफ उड़ जाएंगे। समुद्र के आसपास वाले शहर जैसे चेन्नई, कोलकाता, मुंबई, ये सभी समुद्र में डूब जाएंगे। ये सब एक बहुत बड़े तूफान की तरह नजर आएगा और पूरी दुनिया के अधिकतर शहर बाढ़ की चपेट में आ जाएंगे। इससे हमारी पृथ्वी को काफी नुकसान होगा। हमारी पृथ्वी के सभी देश आपस में मिल जाएंगे और नक्शा भी बदल जाएगा। अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमना बंद कर देती है, लेकिन यह अभी भी सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाती रहेगी, जिस चक्कर को पूरा करने में एक साल लगेगा। एक दिन तीन सौ पैंसठ दिन के बराबर हो जाएगा। पृथ्वी पर छह महीने दिन और छह महीने रात होगी, जिससे मौसम के फेर में भी बदलाव आएगा। लेकिन इससे भी बड़ा नुकसान है हमारी मैग्नेटिक फील्ड का काम न करना। इसकी वजह से सूरज से आने वाली हानिकारक सोलर फ्लेयर हमारे शरीर की त्वचा को नुकसान पहुंचा देगी, जिससे स्किन कैंसर, एलर्जी जैसी बीमारियां निकलेगी। पृथ्वी पर मौजूद सभी चीजें जलने लगेगी, जिससे तापमान काफी बढ़ जाएगा। दोस्तों, इससे पता चलता है कि अगर पृथ्वी घूमना बंद कर दे तो संपूर्ण मानव जाति व जानवर नष्ट हो जाएंगे। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब कर दें। क्या मुझे इस वीडियो का पार्ट टू डालना चाहिए? अपनी राय ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।